ज्यूस के Ł DANIEL DRM तो आज हम बात करेंगे, कि जो ध़िस कोर्ट आपनी जजमेंट देते हैं क्या वह डेपैंड होते है,ineshe उनके decisions होते हैं आपका हर ह होते हैं और फिर जिस स्टेट का वह high court है उसे में just apply होते हैं हैm o answer of the question is within the territory of India तो पूरी इंडिया में अपला ही होते हैं तो इसका जो हमें constitutional provision है वो कहा मिलता है वो यह मिलता है जो जो जूडिसरी है ना वो क्या है integrated है याने की integrated independent है इसी से हमको इसका वो मिलता है जैसे की article 141 of Indian constitution भी कहता है जो supreme को decision देता है ना वो binding है all over the courts जैने की within the territory of India until unless it is not void or unvalued जर्तक वो unvalued or void ना हो ठीक है तो वो allowed है अब suppose दिल्ली high court ने कोई decision दिया किसी भी regarding maintenance के या कुछ भी तो वो और states में भी apply होगा वो तब जब high court में मामला चल रहा होगा courts to courts कहने का मतलब यह कि एक high court का decision है वो दूसरे high court में भी आप उसको authority paste करके अप मतलब apply कर सकते हो justice के लिए जैसे कि suppose कोई state है उसमें ना मतलब कोई कुछ भी ले लो maintenance का रोल बना दिया मालो जैसे डैली high court ने decision दिया था कुछ समय पहले आप साथ मतलब one by three जो maintenance पर ज्यादा नहीं लेगा तो वो और states में भी आप apply कर सकते हो या फिर अब कोई court आ जाए कोई भी हर्याना की यह ठीक प्राइवेसी में आता है आप उसको चला सकते हैं यूज कर सकते हो तो वो अब all over India apply हो गया जिनकी आप कहीं भी उसको पेस कर सकते हैं उसकी authority को कि इंटरनेट है हमारा यूज करने का अधिकार है यह हमारा privacy fundamental प्राइवेसी आपने सुना होगा ना कुक्टा स्वामी वर्स प्राइवेसी तो यह प्राइवेसी में आ गया अप इंटरनेट पे अपका अधिकार है तो कहने का बतलब यह वो बाइडिक है मतलब आप यूज कर सकते हो और जुसका प्रोविजन है वो है article 141 of Indian Constitution ऑगे सायोप इसके लिए तो अगर आपको साथ कुछ है आपको कुछ डा आपको ऑगे सायो आपको सायोप में आपको सायोटे कुछ है वो है